Hey everyone, welcome back to our channel. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपना ख्याल अच्छे से रख रहे होंगे इस ठंड में। और अभी आ रहा है makarsankranti, तो मैं जा रही थी बनाने गुड़ के लड्डू और तिल के लड्डू, क्योंकि ये makarsankranti पे खाना ज़रूरी होता है, तो मैं घर में ही बनाऊंगी। तो मैंने सोचा ये रेसिपी आप लोगों के साथ भी मैं शेयर करूं कि कैसे बनता है। तो चलिए मैं जा रही हूँ बनाने, तो रेसिपी आपके साथ शेयर करूँगी, तो आप भी बनाइए। तो चलिए चलते हैं किचन में और बनाते हैं। तो फ्रेंड्स मैं आ गई हूँ किचन में और अब मैं जा रही हूँ बनाने। पहले मैं तिल भून करके रख लूँगी, जब तक ये ठंडा होगा फिर मैं बेसन गूँथ लूँगी। तो ये तिल मैंने कल भुना था और अभी ये है 250 ग्राम तिल, ये 100 ग्राम तिल है, ये 250 ग्राम है। अभी मैं इसको रोस्ट कर लूँगी। तो इसको बिना कुछ डाले हमें रोस्ट करना है। तो अब ये पैन मैंने जल ऑन कर लिया है फ्लेम और मैं भूनूंगी अब।
तो इसको लो फ्लेम पे हम पिंकिश होने तक भून लेंगे। स्लाइटली ब्राउन होगा तब तक हमें भूनना है। लो फ्लेम पे ही कंटिन्यूअस चलाते हुए भूनना है। जब तक मैं भून रही थी तो मैंने बेसन ले लिया है। तो मैंने राजधानी का बेसन लिया हुआ है गुड़ के लड्डू बनाने के लिए, और एक किलो बेसन है। ये भुन जाएगा तो हम इसको पलट लेंगे और हल्का कम ही रहेगा तभी, क्योंकि आगे प्रोसेस होता रहेगा। और फिर बेसन को हम छान लेंगे, क्योंकि इसमें जो गुठलियाँ होंगी वो टूट जाएंगी और गूँथने में आसानी होगी, हमें ज़्यादा मशक्क़त नहीं करना पड़ेगा। तो यहाँ पे मैं उसको छान लूँगी और फिर उसको नॉर्मल पानी से गूँथ लेंगे। रूम टेम्परेचर पे हमारा पानी रहेगा, कोई गर्म या बॉयल ऐसा कुछ पानी नहीं लेना है। कड़क गूँथ लेंगे। जब हम थोड़ा कड़क गूँथ लेंगे तो उसमें एक एक स्पून देखिए थोड़ा थोड़ा घी लगा करके मैं उसको वापस से गूँथ रही हूँ। तो इनको सारे जितने हमने बेसन लिया है सारे को हम ऐसे ही गूँथ लेंगे घी लगा लगा के, तो वो थोड़ा क्रंची भी रहेगा और सॉफ्ट भी रहेगा एट द सेम टाइम। तो ये ज़रूर आप करें, नहीं तो सख्त बन जाएंगे। और अब मैंने कढ़ाई में ले लिया है लगभग एक लीटर तेल, और फिर मुझे ज़रूरत होगा तो मैं वापस और डालूँगी। तो तेल गरम हो जाएगा और ये हमारा गूँथा हुआ है, और ये हमने जो गूँथा था वो दस पंद्रह मिनट रेस्ट कर चुका है। तो इसको बोलते हैं झरनी।
यूपी ईस्ट में इसको झरनी बोला जाता है। तो झरनी के ऊपर मैंने ऑयल लगा दिया है और अब बेसन की छोटी छोटी लोइयाँ ले करके हाथों से हम घिसेंगे और इस पर ऑयल लगाया हुआ है मैंने। ऑयल इसलिए लगाया है ताकि जब इसको हम घिसें तो ये आसानी से नीचे गिर जाए। और जब इसको हम घिसेंगे तो हाथों में थोड़ा बार बार बीच में पानी लगाते रहेंगे ताकि ये आसानी से नीचे गिरता रहे और हाथों में हमारे ज़्यादा चिपके ना, क्योंकि बेसन बहुत हाथों में चिपकता है। तो देख सकते हैं आप कि मैं पानी बार बार लगा रही हूँ। तो ऐसे ही करके हम सारे जितने गुथे हुए हैं उनको हम झार लेंगे। अब हमारा सेब हो गया है तलते हुए, अब हल्का ब्राउन हो गया है। इसको हम हल्का ब्राउन ही रखेंगे और उसको निकाल देंगे, क्योंकि आगे अभी ये कुकिंग प्रोसेस कंटिन्यू रहेगा। तो ध्यान रखिएगा आप कि हल्का ब्राउन ही रखिएगा, बाद में और ब्राउन हो जाएगा। अब ये मैं दूसरा बैच छान रही हूँ, झार रही हूँ उसमें और छानूँगी। ऐसे मैं चार पांच बैच बनाई थी, तो अभी मैं दूसरा बैच अपना निकाल रही हूँ। हमारी, अब हमारी सारी मूछी झर चुकी थी, मतलब सेब, हमारे यूपी इसमें इसको मूछी बोला जाता है।
तो झर चुकी थी, झार लिया था मैंने। तो अब यहाँ पे मैं देसी गुड़ जो हमारे वाराणसी में मिलता है, एक्चुअली मैं वाराणसी से हूँ तो हमारे वाराणसी में ऐसा घी मिलता है, तो ये मैं मैं वहीं से ले आई थी। तो हमारे पास ये था। और तिल के पट्टी मैं बना रही हूँ। तो हमारे यहाँ makarsankranti के दिन तिल खाना ज़रूरी होता है। अब आप सब, आप कहाँ कहाँ से हैं, आप सबके यहाँ क्या होता है वो आप मुझे कमेंट करके बताइएगा। जब तक मेरा गुड़ पक रहा है तब तक मैं थाली को ग्रीस कर लूँगी घी से। आप ऑयल से भी कर सकते हैं, किसी चीज़ से, आप जिससे कन्वीनियंट हो। और देखिए गुड़ हो गया है, उसको चेक करने का तरीका ये है कि आप पानी में डालिए, जब वो इकट्ठा होने लगे अच्छे से तो समझ लीजिए आपका गुड़ हो चुका है। जो गुड़ का पाक बोलते हैं इसको, तो ये हो चुका है। और इसको फ्लेम ऑफ करके कम से कम पाँच मिनट इसको खूब फेंटेंगे, तभी ये जा कर के पट्टी अच्छी बनेगी। पाँच मिनट मैंने फेंट लिया है। अब इसमें मैंने डाल दिया है भुना हुआ तिल, और तिल को भी डाल करके लगभग दो तीन मिनट अच्छे से इसको फेंटेंगे। तो खूब फेंट लेंगे तो जो हमने थाली ग्रीस करी थी उसमें हम इसको ट्रांसफ़र कर देंगे। और आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं, अगर बबल बनता है तो आप उसको दो तीन बार ऐसे टैप कर देंगे तो बबल निकल जाएगा, और वैसे बबल बनने के चांस नहीं है। तो देखिए मैंने ये जमा दिया। अब इसको मैं सेटल डाउन होने के लिए रख दूंगी। सेटल डाउन मीन्स कि ठंडा होने के लिए। अब यहाँ पे मैंने लिया हुआ है ये यूपी वेस्ट का गुड़, जिसे बोलते हैं मेरठ वाला गुड़। हमारे साइड वाराणसी में हम लोग इसको मेरठ वाला गुड़ बोलते हैं। तो ये मैंने लिया हुआ है मेरठ वाला गुड़। अब मैं जा रही हूँ बेसन, अरे सॉरी बेसन के नहीं, बेसन के ही हैं बट सेब के लड्डू बनाने। तो इसका मैं पाक कर रही हूँ। इसको भी सेम प्रोसेस से चेक करेंगे। जब ये दो तरीक़ों से आप पहचान सकते हैं। एक तो जब आप गुड़ पकाएंगे तो गुड़ एकदम हल्का हो जाएगा, पकते पकते आपको फील होगा। और दूसरा आप पानी में डालेंगे वो एकदम इकट्ठा होने लगे, it means कि गुड़ आपका हो गया है। वो उसमें अब आप अपना सेब डाल दीजिए और इसको फ्लेम पे ही लगभग दो तीन मिनट ऐसे हम पका चलाते हुए मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे, ताकि गुड़ के अंदर जो है सेब अच्छे से कोट हो जाए गुड़ में, गुड़ के साथ, और सेब में अच्छे से मिठास आ जाए। और अब यहाँ हल्का गर्म जब ये रहेगा तभी हम इसको बांधेंगे। बहुत ध्यान रखिएगा बहुत गर्म नहीं रहे, नहीं आप हैंडल नहीं कर पाएंगे, हाथ जल जाएगा। आप क्या कोई भी हैंडल नहीं कर पाएगा तो हाथ जल जाएगा। तो ध्यान रखिएगा ये हल्का गर्म रहेगा। यहाँ पे हमें क्विकली काम करना होगा। अगर ज़्यादा क्वांटिटी में है तो दो दो लोग इसको करेंगे तो जल्दी से हो जाएगा, नहीं तो ये गुड़ जल्दी से ड्राई हो करके भरभरा हो जाता है। तो इसलिए हमें हाथों को जल्दी चलाना पड़ेगा। तो देखिए मैं जल्दी जल्दी इसको बांध करके इकट्ठा कर रही हूँ ताकि गुड़ ठंडा हो ना हो। अब ये दूसरा बैच मैंने बना लिया था, अब इसको कोट कर दिया है।
गुड़ में लपेट दिया है और इसको मैं चला के थोड़ा ठंडा कर रही हूँ। और हल्का ठंडा हो गया है, मतलब हल ठंड बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं करना है, गरम ही हल्का रहेगा तभी, ताकि इतना गरम रहे कि हम हैंडल कर पाएँ, उतने गरम पे हमें बांधना है। और अब देखिए एक साइड मेरी पट्टी जमी है, ये मेरे गुड़ के लड्डू बंधे हुए।
तो फ्रेंड्स, मेरा ये गुड़ के लड्डू बनके तैयार हैं। इसको लट्ठा भी बोलते हैं। तो हमारा लट्ठा तैयार है और आप इस रेसिपी को ट्राई करिए और अपना makarsankranti अच्छे से एंजॉय करिए। और बहुत इजी रेसिपी है, आप ट्राई कर सकते हैं। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए और भर भर के प्यार दीजिए। आप जितना लाइक शेयर सब्सक्राइब करेंगे उतना मेरा मनोबल बढ़ेगा और मैं आप सबके साथ अपनी रेसिपीज़, डेली लाइफ, फैशन और आप सब चीज़ें शेयर करती रहूँगी। तो once again please like, share and subscribe to our channel and enjoy the latha.